नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज 21 फरवरी दिन बुधवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बेरोजगार युवाओं के लिए सुनहरा मौका। Bihar में सड़क दुर्घटनाओं में कमी दर्ज। लोकसभा चुनाव को लेकर सोशल मीडिया मॉनिटरिंग यूनिट का गठन। Bihar में बारिश को लेकर अलर्ट। लोकसभा चुनाव को लेकर भारत नेपाल बॉर्डर पर बढ़ेगी चौकसी। मनोज वाजपेयी ने ऋतुराज सिंह के निधन पर जताया शोक। कार्तिक आर्यन बढ़ाएंगे विमेंस प्रीमियर लीग का रोमांच। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bank of Baroda में निकली भर्ती। Bank of Baroda द्वारा 22 पदों पर भर्ती निकाली गई है। ये भर्ती फायर या security department of risk management department के लिए है। आवेदन करने की अंतिम तारीख 8 मार्च 2024 है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक website bank of Baroda dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। उम्मीदवारों का चयन online test, psychometric test, group discussion और इंटरव्यू के माध्यम से होगा। इस भर्ती के लिए आवेदन शुल्क के रूप में आपसे सात सौ आठ रुपए लिए जाएंगे। हालांकि जो लोग आरक्षित वर्ग से हैं उन्हें इस आवेदन के लिए एक सौ अठारह रुपए देने होंगे। भर्ती से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसाइट और अधिसूचना को देख सकते हैं। जन भागीदारी Videography प्रतियोगिता फेज एक के विजेताओं का नाम घोषित। Bihar सरकार की सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के द्वारा जन भागीदारी फोटोग्राफी और Videography प्रतियोगिता का आयोजन आयोजन हुआ है। इसके फेज एक के विजेताओं का नाम घोषित हो गया है। फेज एक में patna के रोहित राज को प्रथम पुरस्कार मिला है। इन्हें एक लाख रुपए दिए जाएंगे, जबकि vaishali के अमन कुमार को द्वितीय पुरस्कार मिला है। इसके तहत इन्हें पचास हजार रुपए का इनाम दिया जाएगा। वहीं रोहतास के उज्जवल कुमार को तीसरा पुरस्कार मिला है। इनके अलावे अन्य चौदह प्रेरणा पुरस्कृत विजेताओं के नाम घोषित हुए हैं। इन्हें एक हजार रुपए मिलेंगे। आपको बता दें कि दूसरे फेज के लिए चौबीस फरवरी तक फोटो और वीडियो को भेजना होगा। अधिक जानकारी के लिए website E A D V T P R D dot Bihar dot G O V dot in slash जन भागीदारी पर visit कर सकते हैं। Bihar पैटर्न में आज हम बात करेंगे Indrapuri Dam के बारे में। ये बांध Bihar के रोहतास जिले में सोन नदी पर बना है। ये दुनिया का चौथा सबसे लंबा बैराज है, जिसकी लंबाई 1407 मीटर है। प्रकृति की गोद में खेलती सोन नदी पर बने बैराज से आपको काफी मनमोहक दृश्य देखने को मिल जाएंगे। ये बांध देखने में बड़ा ही सुंदर लगता है। यहाँ के नैसर्गिक आकर्षण को देखने के लिए कई लोग पहुंचते हैं। यदि आप भी सोन नदी के लहरों और इंद्रपुरी बांध से खूबसूरत नजारे देखना चाहते हैं तो यहाँ आ सकते हैं। बेरोजगार युवाओं के लिए सुनहरा मौका। नवादा में 23 फरवरी को एक दिवसीय रोजगार मेला लगेगा। ये बेरोजगार युवाओं के लिए एक सुनहरा मौका है। जिला नियोजनालय के तत्वाधान में संयुक्त श्रम भवन में रोजगार कैंप लगाया जा रहा है। इसमें अलग अलग कंपनी हिस्सा ले रही है। वेलनेस एडवाइजर के पद पर यहाँ बहाली होगी। इसके लिए बारहवीं पास होना जरूरी है। यहाँ दस हजार पाँच सौ रुपए से लेकर पंद्रह हजार तक की सैलरी के साथ हॉस्टल की सुविधा भी मुहैया करवाई जाएगी। मालूम हो कि तीस पदों पर यहाँ बहाली होगी। उम्र सीमा अठारह से पच्चीस साल तक होनी चाहिए। जॉब का लोकेशन patna होगा। चयन की प्रक्रिया में शामिल होने के लिए शैक्षणिक प्रमाण पत्र के साथ आधार की छाया प्रति, रंगीन प्रमाण पत्र और बायोडेटा लेकर आना होगा। एनसीएस पोर्टल पर निबंधन कराकर चयन की प्रक्रिया में शामिल होना होगा। Bihar बोर्ड की मैट्रिक परीक्षा में चौथे दिन आठ मुन्ना भाई धराए। Bihar बोर्ड की मैट्रिक परीक्षा के चौथे दिन आठ फर्जी परीक्षार्थी पकड़े गए हैं। ये दूसरे के बदले परीक्षा दे रहे थे। साथ ही कई परीक्षार्थियों को परीक्षा के दौरान कदाचार करते पकड़ा गया। मालूम हो कि पांचवें दिन की परीक्षा समाप्त हो चुकी है। वहीं इसे साइंस विषय की परीक्षा ली गई थी। पहली पाली में आठ लाख पचास हजार पाँच सौ इकहत्तर परीक्षार्थियों ने परीक्षा दी थी, जबकि दूसरी पाली में आठ लाख चौवालीस हजार दो सौ दस परीक्षार्थी परीक्षा में शामिल हुए थे। इस दौरान ग्यारह अलग अलग जिलों से चालीस परीक्षार्थी को नकल करते पकड़ा गया है। इन्हें एग्जाम से निष्कासित कर दिया गया है। आपको बता दें कि patna में सत्तर परीक्षा केंद्रों का निर्माण किया गया है, जबकि सत्तर मजिस्ट्रेट को नियुक्त किया गया है। Bihar में सड़क दुर्घटनाओं में कमी हुई दर्ज। Bihar में सड़क हादसों में कमी आई है। साल 2021 के मुकाबले साल 2022 में सड़क दुर्घटनाओं में लगभग 14 प्रतिशत और मृत्यु में 16 प्रतिशत तक की बढ़ोतरी हुई थी। वहीं साल 2022 के मुकाबले 2023 में सड़क हादसे में सिर्फ 2 प्रतिशत की बढ़ोतरी दर्ज हुई है। परिवहन विभाग के सड़क सुरक्षा जागरूकता अभियान कार्यक्रम में ये बात निकलकर सामने आई है। गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव ने जानकारी दी है कि जितनी मौत बीमारी से नहीं होती, उससे अधिक मृत्यु यातायात नियमों को नहीं मानने के कारण होती है। पूरे ट्रैफिक नियमों को ऑटोमेटिक करने की दिशा में काम हो रहा है। वहीं राज्य में बहत्तर प्रतिशत सड़क हादसे ओवर स्पीड के कारण होते हैं। सड़क सुरक्षा के उपाय में सड़क हादसों में कमी आ सकती है। लोकसभा चुनाव को लेकर भारत नेपाल बॉर्डर पर बढ़ेगी चौकसी। लोकसभा चुनाव को लेकर तैयारी तेज हो चुकी है। इसे लेकर भारत और नेपाल के अधिकारियों के बीच बैठक हुई। दोनों ही देशों की सुरक्षा एजेंसी अलर्ट मोड पर है। प्रशासनिक अधिकारी के साथ ही एसएसबी नेपाल की एफपीएफ और नेपाली पुलिस के अधिकारी बैठक का हिस्सा बने। शराब, जाली नोट आदि की तस्करी पर लगाम लगाने के लिए दोनों देशों के अधिकारी मिलकर काम में लगे हुए हैं। इसके लिए अक्सर ही कार्रवाई की जाती है। लोकसभा चुनाव को लेकर आशंका जताई गई है कि बॉर्डर का इस्तेमाल तस्करी के लिए किया जा सकता है। सीमावर्ती क्षेत्र में विशेष तैयारी होगी। यहाँ पेट्रोलिंग बढ़ाई जाएगी, साथ ही वाहन चेकिंग समेत कई काम किए जाएंगे। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव में नेपाल के अधिकारियों ने मदद का भरोसा दिया है। लोकसभा चुनाव में निर्विरोध निर्वाचित हुए Bihar के सभी उम्मीदवार। Bihar के सभी छह उम्मीदवार राज्यसभा चुनाव में निर्विरोध निर्वाचित हो चुके हैं। इन्हें जीत का सर्टिफिकेट दे दिया गया है। इसमें भाजपा से दो, आरजेडी के दो, कांग्रेस के एक और जदयू के एक उम्मीदवार शामिल हैं। इन्हें निर्विरोध राज्यसभा का सदस्य चयन किया गया है। मालूम हो कि भाजपा ने धर्मशीला गुप्ता और भीम सिंह को राज्यसभा के लिए उम्मीदवार बनाया था, जबकि जदयू से संजय झा और कांग्रेस से अखिलेश प्रसाद सिंह के ने नामांकन किया था। इधर राजद से मनोज झा और संजय यादव को राज्यसभा भेजा गया है। सभी उम्मीदवारों ने विधानसभा में जीत का सर्टिफिकेट ले लिया है। संजय झा ने सीएम नीतीश कुमार से मुलाकात कर उनका आभार जताया है।
IIT Patna सहित IIM Bodh Gaya के भवनों का हुआ उद्घाटन। Bihar को ट्रिपल सौगात मिली है। यहाँ प्रधानमंत्री मोदी ने IIT Patna, IIM Bodh Gaya सहित भागलपुर की ट्रिपल IT भवनों का उद्घाटन किया है। वर्चुअल माध्यम से पीएम मोदी ने ये लोकार्पण किया है। इस दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री विजय सिन्हा और सम्राट चौधरी भी इसमें शामिल हुए। IIT Patna के परिसर में पुस्तकालय, छात्रावास और सेंट्रल लेक्चर हॉल सहित कई तरह की सुविधाओं का लोकार्पण हुआ है। इधर भागलपुर ट्रिपल IT परिसर में शैक्षणिक ब्लॉक, प्रशासनिक ब्लॉक, गर्ल्स हॉस्टल आदि भवनों का उद्घाटन किया गया है। यहाँ बीटेक विज्ञान एवं इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रॉनिक्स और संचार सहित कई तरह के कोर्स की पढ़ाई होती है। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे अली इमाम के बारे में। सर सैयद अली इमाम का जन्म Bihar के फतुहा में हुआ था। ये एक भारतीय बैरिस्टर और स्वतंत्रता सेनानी थे। ये वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में गोल मेज का भारत ये वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में गोल मेज पर भारत का प्रतिनिधित्व करने वाले प्रथम भारतीय थे। साथ ही ये आधुनिक Bihar के संस्थापकों में से एक भी रह चुके हैं। वर्ष 1908 में इन्हें नाइट की उपाधि दी गई थी। ये कई भाषाओं के अच्छे वक्ता भी थे। इकतीस अक्टूबर वर्ष उन्नीस सौ बत्तीस में इन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया। लोकसभा चुनाव को लेकर सोशल मीडिया मॉनिटरिंग यूनिट का गठन। Bihar में लोकसभा चुनाव को लेकर सोशल मीडिया मॉनिटरिंग यूनिट का गठन किया गया है। मालूम हो कि लोकसभा चुनाव को लेकर खास तैयारी की जा रही है। आपत्तिजनक पोस्ट करने या भ्रम फैलाने की स्थिति पर ईओयू की पैनी नजर रहेगी। इसके लिए सोशल मीडिया नोडल पदाधिकारी को नियुक्त किया गया है। वरीय पुलिस उपाधीक्षक के नेतृत्व में दो अन्य पुलिस उपाधीक्षक, एक पुलिस निरीक्षक, एक पुलिस अवर निरीक्षक और पंद्रह सिपाही को नियुक्त किया गया है। ये टीम तीन शिफ्टों में 24 घंटे काम करेगी। सभी जिलों में भी एक सोशल मीडिया नोडल पदाधिकारी की नियुक्ति हुई है। आम नागरिक किसी भी संवेदनशील पोस्ट की शिकायत कर सकेंगे। मनोज वाजपेयी ने ऋतुराज सिंह के निधन पर जताया शोक। अभिनेता मनोज वाजपेयी ने एक्टर ऋतुराज सिंह के निधन पर शोक जताया है। साथ ही कहा है कि उन्हें इतनी भयानक खबर मिली है, ये कैसे हो सकता है। इधर अभिनेता अरशद वारसी ने कहा है कि उन्हें ये जानकर काफी दुख हो रहा है। दोनों ही एक्टर एक ही बिल्डिंग में रहते थे। रितु अरशद वारसी की पहली फिल्म का हिस्सा भी थे। आपको बता दें कि कई कलाकारों ने एक्टर के निधन पर शोक जताया है। एक्टर सोनू सूद और वरुण धवन ने भी दुख जाहिर किया है। एक्टर वरुण धवन ने जानकारी दी है कि उनकी अभिनेता से हाल ही में बेबी जॉन के सेट पर मुलाकात हुई थी। बद्री की दुल्हनिया में ऋतुराज सिंह ने वरुण धवन के पिता का किरदार निभाया था। बक्सर के Bismillah Khan Mahotsav में बॉलीवुड गायक होंगे मुख्य अतिथि। बक्सर में Bismillah Khan Mahotsav का आयोजन किया गया है। इसमें बॉलीवुड गायक अल्ताफ राजा मुख्य अतिथि होंगे, जिसे लेकर जिले के डुमराव स्थित राज हाई स्कूल में तैयारी की गई है। भारत रत्न और शहनाई वादक बिस्मिल्लाह खान की जन्मभूमि डुमराव है। मालूम हो कि यहाँ शानदार सांस्कृतिक कार्यक्रम होने वाले हैं। स्थानीय कलाकारों को भी अपनी कला की प्रस्तुति का मौका दिया जाएगा। वहीं स्थानीय लोग अल्ताफ राजा की प्रस्तुति देखने के लिए काफी उत्साहित हैं। गजल गायक नवेंदु भट्टाचार्य भी कार्यक्रम का हिस्सा बनेंगे।
Bihar में बारिश को लेकर अलर्ट। Bihar में अब गर्म कपड़े की जरूरत नामात्र ही देखने को मिल रही है। लगातार हो रहे कड़ी धूप से लोगों को राहत मिल रही। हालांकि दोपहर की चिलचिलाती धूप में निकलना अभी से ही मुश्किल हो रहा है, लेकिन इन दिनों मौसम विभाग बारिश को लेकर भी संभावना जता रहा। यदि बारिश हुई तो मौसम में थोड़े बहुत उतार चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं। मौसम विभाग ने आज प्रदेश के अधिकतर जगहों पर बारिश की संभावना जताई है। Bihar के पश्चिमी चंपारण और पूर्वी चंपारण में एक या दो जगहों पर तो ओलावृष्टि की भी संभावना जताई गई है। वहीं कुछ जगहों पर मेघ गर्जन या वज्रपात की भी संभावना है। प्रदेश के अधिकतर जगहों पर आज का अधिकतम तापमान 28 से 30 डिग्री और न्यूनतम तापमान 14 से 16 डिग्री रहने की संभावना जताई गई है। प्याज के निर्यात पर नहीं हटा प्रतिबंध। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार प्याज के निर्यात पर प्रतिबंध नहीं हटा है। बताया जाता है कि उपभोक्ता मामले के सचिव रोहित कुमार सिंह ने इस मामले में जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि मौजूदा स्थिति में प्याज के निर्यात पर प्रतिबंध नहीं हटा है, इसमें कोई बदलाव भी नहीं किया जाएगा। सरकार की यह सबसे बड़ी प्राथमिकता है कि उचित मूल्य पर प्याज उपलब्ध हो जाए। कहा जा रहा है कि प्याज का उत्पादन कम हो सकता है। आने वाले दिनों में महाराष्ट्र, गुजरात और मध्य प्रदेश में रबी प्याज के उत्पादन का आकलन किया जाएगा। तेजस्वी यादव ने आरजेडी पार्टी के सियासी समीकरण से सभी को कराया अवगत। Bihar विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव जनविश्वास यात्रा पर निकल चुके हैं। पहले पड़ाव में ये muzaffarpur पहुंचे। यहां उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जमकर निशाना साधा है। साथ ही आरजेडी पार्टी के सियासी समीकरण को लेकर कहा है कि ये MY यानी मुस्लिम और यादव की पार्टी तो है, साथ ही बाप यानी बहुजन, अगड़ा, आधी आबादी और पिछड़ा की पार्टी भी है। इस दौरान तेजस्वी यादव के समर्थकों ने उन पर फूल बरसाए। पूर्व डिप्टी सीएम ने कहा है कि सत्ता में आने के बाद वह सामाजिक के साथ साथ आर्थिक न्याय भी करेंगे। बेरोजगारी सबसे बड़ी दुश्मन है, इसे खत्म किया जाएगा। सत्रह महीने में राज्य में रिकॉर्ड तोड़ नौकरी दी गई है। तेजस्वी यादव ने जनता से आगे लड़ने के लिए ताकत मांगी है। शहनवाज हुसैन ने तेजस्वी यादव की यात्रा पर कसा तंज। Bihar विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव जन विश्वास यात्रा पर निकल चुके हैं। इसको लेकर भाजपा के प्रवक्ता शहनवाज हुसैन ने तंज कसा है। उन्होंने कहा है कि तेजस्वी यादव अभी तक घर में ही यात्रा करते थे, अब इससे बाहर निकले हैं। ये अच्छी बात है। मंत्री रहने के दौरान वे Bihar के कई जिलों में नहीं जा पाए थे। अब यात्रा से उनकी सेहत भी अच्छी रहेगी, इससे उन्हें चुनाव में भी फायदा पहुंच सकता है। आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर शहनवाज हुसैन ने कहा है कि एनडीए के साथ हम लोग 400 से अधिक सीटों पर जीत हासिल करेंगे। इसमें Bihar का हिस्सा 10 प्रतिशत का होगा। कांग्रेस और आरजेडी दोनों का ही इस बार सुपड़ा साफ है। आरजेडी कांग्रेस ने बैलेट पेपर से चुनाव की मांग की। लोकसभा चुनाव की तैयारियों का जायजा लेने के लिए भारतीय चुनाव आयोग की टीम patna पहुंची है। इस दौरान राजनीतिक दलों के साथ बैठक हुई। इसमें अलग अलग दलों के नेता शामिल हुए थे। जदयू की ओर से munger से सांसद ललन सिंह और प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा शामिल हुए।
जदयू की तरफ से ललन सिंह ने सात की जगह तीन चरणों में चुनाव कराए जाने की मांग की है। साथ ही कहा है कि सात चरणों में चुनाव होने से खर्च भी अधिक होता है और अन्य परेशानियों का सामना भी करना पड़ता है। इधर कांग्रेस, आरजेडी और माले ने बैलेट पेपर पर चुनाव करवाने की मांग की है। इन, इनका कहना है कि पहले पोस्टल बैलेट की गिनती हो और फिर इसके परिणाम सामने आने के बाद ईवीएम से गिनती की जाए। आरजेडी ने एक पोलिंग बूथ पर 1500 की जगह 1000 वोटर की संख्या होने की मांग की है। पीएचईडी विभाग में भ्रष्टाचार की मांग पर आरजेडी ने दी प्रतिक्रिया। सरकार ने पीएचईडी विभाग में भ्रष्टाचार की जांच का आदेश दिया है। साढ़े चार हजार करोड़ रुपए के घोटाले की बात कही जा रही है। उप मुख्यमंत्री विजय कुमार सिन्हा ने टेंडर में अनियमितता का आरोप लगाया है। वहीं इस पर राजद कोटे से पीएचईडी मंत्री रहे ललित यादव ने प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि अनियमितता नहीं हुई है, सरकार अपने अनुसार जांच करवा सकती है, इसमें कुछ निकलने वाला नहीं है। कैबिनेट की मंजूरी के बाद टेंडर निकाला गया था। Bihar की सरकार जो कर रही है इसे पूरी जनता देख रही है। आपको बता दें कि विश्वास मत के दौरान सीएम नीतीश कुमार ने आरजेडी कोटे के मंत्रियों पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाया था। चिराग पासवान का बयान, गठबंधन के धर्म का करेंगे पालन। जमुई से सांसद और लोजपा के अध्यक्ष चिराग पासवान ने झाझा में केंद्रीय विद्यालय का उद्घाटन किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि वे एनडीए में ही रहेंगे और गठबंधन धर्म का पालन करेंगे। चिराग पासवान ने कहा, आगामी लोकसभा चुनाव में Bihar के सभी 40 सीटों पर एनडीए का जीत का परचम लहराएगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एनडीए गठबंधन का हिस्सा बन चुके हैं। चिराग पासवान आगे बताते हैं कि उन्होंने अपने नेता से सीखा है कि गठबंधन धर्म की मर्यादा को निभाना चाहिए। मर्यादा यही कहती है कि फैसला गठबंधन के हित में हो। वहीं सीट बंटवारे को लेकर जमुई सांसद ने कहा कि इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इसको लेकर बातचीत चल रही है। किसानों ने कानून लाने के लिए संसद के विशेष सत्र की की मांग। पंजाब हरियाणा के शंभू बॉर्डर पर अपनी मांगों को लेकर किसान डटे हुए हैं। ये दिल्ली कूच की तैयारी में है। किसान मजदूर संघर्ष कमेटी के नेता सरवन सिंह पंढेर ने कहा है कि अगर किसानों की मांग पूरी नहीं होती है तो सभी दिल्ली की ओर बढ़ेंगे। वहीं आंदोलन के क्रम में रास्ता बंद होने को लेकर इन्होंने पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट में याचिका लगाई है। इनका कहना है कि सरकार कानून लाने के लिए संसद का विशेष सत्र बुला सकती है। किसान नेता ने विपक्ष से अपना पक्ष साफ करने की भी अपील की है। आपको बता दें कि दिल्ली कूच को लेकर किसान तेरह फरवरी से डटे हुए हैं। वहीं अंबाला सहित पंजाब के सात जिलों में इंटरनेट बंद है। कार्तिक आर्यन बढ़ाएंगे विमेंस प्रीमियर लीग का रोमांच। कार्तिक आर्यन और Sidharth Malhotra women's premier league का रोमांच बढ़ाएंगे। दरअसल 23 फरवरी से डब्ल्यूपीएल 2024 का आगाज होगा। बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम मैदान में मैच का आयोजन होगा। ओपनिंग मुकाबला मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल्स के बीच खेला जाएगा। वहीं आखिरी मैच 17 मार्च को दिल्ली में खेला जाएगा। इसमें पहले बेंगलोर में एक कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। इसमें बॉलीवुड के अभिनेता कार्तिक आर्यन और सिद्धार्थ मल्होत्रा पहुंचेंगे। आपको बता दें कि डब्ल्यूपीएल 2023 के दौरान ओपनिंग सेरेमनी में कृति सेनन और कियारा आडवाणी ने भी सभी का दिल जीत लिया था। इन्होंने शानदार डांस किया था।
कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष 1948 में स्वतंत्र भारत के संविधान का प्रारूप संविधान पक्ष सभा के अध्यक्ष के समक्ष रखा गया था। आज के दिन प्रेस क्लब ऑफ इंडिया की नई दिल्ली में स्थापना हुई थी। आज के दिन वर्ष 1999 में पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी और पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ के बीच लाहौर घोषणा पर समझौता हुआ था। आज के ही दिन वर्ष 2000 में भारतीय मूल के बावन वर्षीय उज्जवल दोसांझ कनाडा में ब्रिटिश कोलंबिया प्रांत के नए मुख्यमंत्री यानी प्रीमियर बने थे। आज के ही दिन वर्ष 2004 में लॉन टेनिस में सानिया मिर्जा डब्ल्यूटीए खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बनी थी। आज के वायरल खबर में हम जानेंगे कुछ आर्टिकल्स के माध्यम से दावा किए जा रहे फ्री लैपटॉप योजना के बारे में। सोशल मीडिया के इस जमाने में कई ऐसी खबरें हैं जो वायरल होती रहती हैं, लेकिन सभी खबरें सही हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में एक और ऐसी खबर है जो कुछ आर्टिकल्स के माध्यम से वायरल हो रही। दरअसल भारत सरकार का नाम लेकर सोशल मीडिया पर कुछ ऐसी भ्रामक आर्टिकल्स पोस्ट किए जा रहे हैं, जिसके माध्यम से दावा किया जा रहा है कि सभी बच्चों को केंद्र सरकार द्वारा फ्री लैपटॉप दिया जाएगा। लेकिन आपको बता दें कि केंद्र सरकार द्वारा ऐसी कोई योजना नहीं चलाई जा रही है। पीआईबी फैक्ट चेक ने भी इस पोस्ट को शेयर करते हुए इसे पूरी तरह से फर्जी बताया है। साथ ही कहा है कि ऑनलाइन धोखाधड़ी से सावधान रहें। ओपन एआई ने लॉन्च किया ये मजेदार मॉडल सोरा। एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मॉडल सोरा का ऐलान ओपन एआई द्वारा किया गया है। ये मॉडल एक मिनट तक के लेंथ का रियलिस्टिक वीडियो केवल शब्दों को समझकर ही क्रिएट करने में सक्षम होगा। इस संबंध में ओपन एआई द्वारा कहा गया है कि ये टूल अभी भी रिसर्च स्टेज में है और अभी तक इस कंपनी के प्रोडक्ट के साथ उपलब्ध नहीं करवाया गया है। वहीं कंपनी के मुख्य कार्यकारी द्वारा एक्स के जरिए बताया गया है कि आज हम रेड टीमिंग शुरू कर रहे हैं और फिलहाल सिर्फ कुछ चुनिंदा क्रिएटर्स के लिए ही उपलब्ध करवाया गया है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं। किस पहल का उद्देश्य लाखों भारतीयों द्वारा उपभोग किए जाने वाले भोजन की सुरक्षा और गुणवत्ता सुनिश्चित करना है? ऑप्शन ए है पीएम केयर्स, ऑप्शन बी है पीएम किसान, ऑप्शन सी है पीएम अभीम, ऑप्शन डी है पीएम जेवाई। इसका सही उत्तर है पीएम अभीम। राजकोट टेस्ट में प्लेयर ऑफ द मैच का पुरस्कार किसे दिया गया है? ऑप्शन ए है शुभमन गिल को, ऑप्शन बी है सरफराज को, ऑप्शन सी है रविंद्र जडेजा को, ऑप्शन डी है मार्क वुड को। इसका सही उत्तर है रविंद्र जडेजा को। कौन सा राज्य हेलीकॉप्टर इमरजेंसी मेडिकल सर्विस देने वाला भारत का पहला राज्य बनेगा? Option A Himachal Pradesh, option B है उत्तराखंड, ऑप्शन सी है जम्मू कश्मीर, ऑप्शन डी है सिक्किम।
इसका सही उत्तर है उत्तराखंड। शेर शाह ने किस युद्ध में हुमायूं को पराजित किया था? ऑप्शन ए है चौसा का युद्ध, ऑप्शन बी है बिलग्राम अथवा कन्नौज का युद्ध, ऑप्शन सी है दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है बिलग्राम अथवा कन्नौज का युद्ध। जयप्रकाश नारायण किस पार्टी से संबंधित थे? ऑप्शन ए है कांग्रेस से, ऑप्शन बी है किसान सभा से, ऑप्शन सी है समाजवादी से, ऑप्शन डी है रायवादी से। इसका सही उत्तर है समाजवादी से। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है पंकज कुमार दास, विद्या सागर, उमेश ऋषिदेव, गौरी कुमारी, विनोद सिंह, संजीव कुमार, मंटू कुमार, भारती भूषण यादव, नौसाद रजा, अखिलेश यादव, सीता कुमारी, मोहम्मद साकिर हुसैन, कृष्णा देवी, अजहर कलीम, तेज कुमार, संजीव कुमार, रंजीत मिश्रा, मोतीलाल कुशवाहा, अतीक खान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, राजद कांग्रेस के बैलेट पेपर से चुनाव की मांग पर आपकी क्या राय है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।